16,000 लोगों ने अब तक दम तोड़ दिया है। देश में आने वाले दिनों के लिए काफ़ी मुसीबत हो सकती है। कोरोना के बढ़ते आंकड़े डराने वाले हैं। भारत में कोरोना की रफ्तार काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, जिसे देख के लगता है कि देश में आने वाले दिनों के लिए काफ़ी मुसीबत हो सकती है। कोरोना की वैक्सीन अब तक नहीं बन पाई है। इस बीच कोरोना के बढ़ते आंकड़े डराने वाले हैं। देश में अब तक कोरोना संक्रमितों की संख्या 5,28,859 पहुंच चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के नए आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना के रिकॉर्ड 29,000 से अधिक है। इस दौरान 13,832 मरीज इस बीमारी से उभरने में कामयाब रहे हैं, लेकिन इन 24 घंटों में 410 लोगों ने दम तोड़ दिया है। देश में इस समय सक्रिय मामले 2,03,051 हैं, जबकि 3,09,712 लोग इस महामारी से रिकवर हो चुके हैं। वहीं 16,000 लोगों ने अब तक दम तोड़ दिया है। देश में कोरोना के सक्रिय मामलों में से 85% मामले सिर्फ 8 राज्यों से है। वह 8 राज्य महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दिल्ली, तेलंगाना, Gujarat, Uttar Pradesh, Andhra Pradesh और पश्चिम बंगाल है। इन राज्यों में कोरोना से निपटने की सबसे बड़ी चुनौती है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।